पुणा स्वागत करता हूँ कभी कभी हमको सुनने में ये मिलता है कि इस इस्थान पे नमक मिला हुआ पात्र रग दे तो हम लोग वैसा करते हैं और इसके प्रभाव भी बहुत ही अचुक मिलते हैं लेकिन अगर हम कुछ गलतियों को ना करें तब की बात है अगर हम अपने दैनिक जीवन में इसका प्रय सुक्र का रंग को देखें तो वो नमक के सफेद रंग से जुड़ता है साथ ही बोलते हैं कि नमक क्योंकि हमको करजा भी देता है नमक घर में फैलना नहीं चाहिए तो आईए हम इसी पर चर्चा करते कि क्या-क्या सावधानी रखें और हमारे जीवन में क्या-क्या ऐसी सम स्याय हैं जिनको नमक के उपाय के द्वारा हम दूर कर सकते हैं आईए उनी उपाय पर हम चर्चा करते हैं मित्रो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि घर की तरक्की अगर हम घर पे रहते हैं किराय के मकान में या स्वेम के घर में तो हमको हमेशा तरक्की चाहिए क्योंकि मह अंगाई बढ़ रही है और ऐसे में हमारे घर में धन का आवक बढ़ना चाहिए और साथ ही घर के सभी सदस्यों के मद्य समझत से रहना चाहिए इसके लिए सबसे पहला उपाया है कि गुरुवार के दिन छोड़ कर अन्यवार में आप चाहे तो रहीवार के दिन भी बहुत प्रयोग नहीं करते हैं तो गुरुवार रहीवार को अगर छोड़ते तो बाकी दिन आप जब भी घर में पोचा लगाए उसमें थोड़ा सा नमक डाल दे ये पहला उपाय है साथ ही आप जब भी स्नान करें अगर आप करजा ले चुके हैं अगर घर के सदस्य स्तिती बन रही है किसी कारण से करजा में हम चल रहे हैं तो करजा मुक्ति के लिए हमको अपने इस्नान वाले जल में थोड़ा सा दो चुटकी नमक डाल देना चाहिए यह उपाय बिमार लोगों के लिए भी काम आता है अगर कोई व्यक्ति बार-बार बिमार पड़ रहा है तो उसको बोले आप इस्नान करते समय दो चुटकी या एक चुटकी आप नमक डाल दे और भगवान का नाम लेते हो इस्नान करें साथ ही बोले अगर घर की किसी बड़े भुजुर्ग की तबियात बार-बार भी कर रही है तो हमको यहां पर यह देखना जरूरी है कि उनका सिरहाना क कि जो दिसा है वो पूरो किवर कर ले और सिर के जश्ट पीछे वाले भाग में एक कांच का बरतन लेना है देखिए कांच का बरतन इसले भी आवसक है क्योंकि बोलते हैं कि नमक का विसेश फल अगर चाहिए तो कांच के बरतन में रखने से मिलता है तो आप जो बिमार है जो थोड़ा सा अस्वस्त फिल कर रहा है अस्वस्त जिसको लग रहा है कि मेरे तबियत उतनी अच्छी नहीं है बच्चे बार-बार बिमार पड़ रहे हैं तो आप बच्चों का मुख जो है सिर जो है विस्तर का जो दिसा है उसको आप पूर्व दिसा क्योर कर ले और सिर हपते 10 दिन में उस नमक को बदलते जाए और हर हपते हर सब्ता आपके बच्चों का या आपके परिवार के सदस्य का तबियत जो है स्वास्त जो है वो लाब अवस्य मिलेगा एक उपाई यह भी है कि अगर घर के किसी सदस्य को नौकरी में जैसे उसको प्रमोशन चाहिए य उनके लिए एक बहुत अच्छा उपाई बता रहा हूं इस उपाई से उनको अवस्यलाब मिलेगा पहला तो उनको यह बुलिए कि आप मुठी में एक मुठी पूरा भर करके नमक ले ले सफेद नमक ले ले और अच्छी बात है और उसको अपने उपर से तीन बार उतार ल देना है और उसारने के बाद आपको अगर कोई मंत्र याद ना हो ओम नमो भगवते वासु देवाए यहां मंत्र का करना है और इसको बहते जल में डालना है अगर आप सहर में राते हैं बहते जल ढूनना मुस्किल है नदी ढूनना मुस्किल है तो आप घर में फ्लस पहले खराब हो रहा है बार-बार एक्सिडेंट हो रहा है या बार-बार हमारे बिजनेस में घटा हो रहा है तो हमको यहाँ पे एक नियम को करना जरूरी है कि कि किसी के भी हाथ में कभी नमक ना देवें नमक का डिबा कभी ना खोल करके रखें और विशेश रूप से आपको एक और चीज़ है कि आप नमक जो है वो कभी भी आप ऐसे ना लेवे या किसी के हाथ में न देवे उसको किसी पात्र में या किसी विशेश रूप से जोले में उसमें करके ही लावे रात के समय कभी नमक नहीं खरीदना चाहिए यह अभी एक उपाय है गुरुवार के दिन भी नमक नहीं खरीदना चाहिए नहीं लेना चाहिए तो यह चीज़ जो है किसी को देना भी नहीं चाहिए तो यह उपाय को आप करेंगे तो आपको विशेश लाप मिलेगा कुछ सला मैं देना चाऊंगा क्या होता है हम लोग कभी-कभी किसी की आदत हो जाती है जाने-अन जाने में कि भोजन बनाते हैं और थोड़ा सा चक लेते हैं ये भी नहीं करना है हमें सब भोजन को बोलते हैं भगवान को अरपित करे, गाय को अरपित करे, स्वयम ग्राण करे और अंतिम में जो बचता है रोटी या कोई भी भोजन उसको हमको कुत्ते को देना चाहिए इससे हमारे घर में विशेस रूप से उन्नती मिलती है, स्वास्थ आरोगी हमको मिलता है और कुछ ऐसे ही उपाय पे मैं चर्चा कर रहा हूँ, इसको आप जरूर अवस्य रूप से ध्यान देवें अगर आप किसी ऐसे घर में जा चुके हैं, जहां आपको भोजन पसंद नहीं है तो आपको विशेस रूप से वहां मीठा ही ग्रहन करना है नमक किसी के भी घर का ऐसे नखावे कहीं भी जाते हैं तो अपने परिवार की बात अलग है, लेकिन अगर कहीं बाहर जा रहे हैं तो नमक का सेवन करने से बचना चाहिए अगर बने तो सनीवार के दिन नमक को सुबा खरीद करके लाए या नमकीन चीज को खरीद करके लाए और उसको साम के समय किसी कुत्ते को या सनी बंदिर के आसपास किसी को दे देना चाहिए इससे भी हमारे सनी ग्रह का जो प्रकोफ है वो दूर होता है और सनी ग्रह करजा और विमारी और बहुत सारी चिंताओं को देते है वो उससे हमको मुक्ति मिलती है सानाथ ही सनी ग्रह की अगर क्रिपा बनेगी तो हमारे व्यवसाय में बहुत लाब हमको मिलेगा तो सनी ग्रह की क्रिपा के लिए हमको ऐसा करना चाहिए अगर हमारे घर में कोई वास्तु दोस के कारण काम नहीं बन रहा है तो हमको हमारे घर के ट्वैलेट या बात्रूम में एक काच के कटोरी या गिलास में नमक डाल लेना है खड़ा नमक जो है उसको डाल लेना है और उसको डाल करके रख देना है कोने पे और हर हपते दस दिन में उसको बदले इससे हमारे घर के जितने वास्तुदोस है जितने नेगेटिविटी है वो सभी दूर होता है लेकिन ध्यान रखे नमक को कभी ऐसे नहीं पेकना चाहिए उसको बहते जल में ही करना चाहिए कुछ ना मिले तो फ्लस कर देना चाहिए बोलते हैं अपने चोटे उपाया है लेकिन यह चोटे लग रहे हैं आपको पर बहुत यसरकारी उपाया है इन उपाया को एक बार अवस्य करके देखे इससे बहुत लाब मिलता है मारे बड़े बुजूर्गों ने इन उपाया को सदा ही किया है और लाब लिया है आप ऐसा ही लाब लेवे आज के वीडियो में मैं इतनी बात करना चाहूँगा कि नमक को कभी फेकना या फैलाना नहीं चाहिए नमक को हमको विशेश रूप से साउधानी से रखना चाहिए नमक के डिबे तो खोल कर नहीं रखना चाहिए और विशेश रूप से नमक जो है उसको कम से कम प्रयोग क करना चाहिए उसको अधिक प्रयोग नहीं करें इसे हमारे घर में हमारे परिवार में हमारे सरीर में भी विशेश रूप से स्वास्तलाब मिलता है आप सभी का दिन सुभ हो आप सभी के मध्य प्रेम सामंजस से बना रहे मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन कर दो